दोस्तों मक्सफर साइन्स फिक्षन मूवीज में देखते हैं कि कैसे एक करेक्टर एक ही पल में दूसरे जगात पहुंच जाता है और कैसे होलोगराम को यूज करके ऐसे 3D मोडल बनाय जाते हैं जो बिल्कुल रियल लगते हैं दोस्तों ये दोनों एक काम possible हो पाते हैं टेलीपोर्टेशन और होलोगराम टेक्नोलजी से ये टेक्नोलजी पहले सिर्फ कल्पना थी लेकिन आज दीरे दीरे हाकिकत बन रही हैं जिसमें एक मूवी में तो स्पैडर मैन को एक विलन ने ऐसा तोड़ा जो से आज तक याद है और नासा वालन तो होलोगराम और टेलीपोर्ट को मिक्स करके होलोपोर्ट नामक नए टेक्नोलजी बना ली है जो कि hologram और teleport दोनों का काम एक साथ करती है hologram वो technology है जिसके दोवारा light के diffraction को यूज करके virtual three dimensional image बनाई जाती है इस technology की सुरुआत में 1947 में होई थे और आज ये अतनी विक्सित हो चुकी है कि आज object को laser के दोवारा record करके इनके 3D model बनाई जाते हैं और दूसरी technology है teleportation ये technology hypothetical याने कालपनिक है इसके दोवारा matter और energy को universe के एक point से दूसरे point पर instantly पहुचा दिया जाता है और इन दोनों ने मिलकर holoport नामक technology को जनम दिया जिसके दोवारा किसी भी object के 3D model को किसी दूसरे point पर instantly दिखाया जा सकता है जिसका परियोग NASA ने थोड़े दिन पहले किया दरती पर मोजू डोक्टर के 3D model को create करकर ISS में instantly represent कर दिया गया हाला कि इसकी quality इतनी अच्छी नहीं थी लेकिन समय के साथ इसकी quality और अच्छी हो जाएगी और इसको 3D telemedicine technology भी कहा जाता है क्योंकि इसके दोरा ISS के अंदर डोक्टर को teleport कर दिया गया जिससे की astronaut और डोक्टर आपस में बातचीत कर सके